हेलो फ्रेंट्स आज हम बनाएंगे बदाम मिल्क जिसके लिए हमने बदाम भिगोकर छील लिये हैं पिस्ता, काजू, बदाम, एक लिटर दूद के लिए तीन चमस्चीनी और केसर दूद में भिगोया हुआ एक लिटर दूद को कड़ाई में डाल लेंगे आपने एक लिटर फुल क्रीम दूद लेना है और इसको पलने देंगे भीगे हुए बदामों को अच्छी तरीके से फूट लेंगे दूद को बीच बीच में चलाते रहें अब इसमें कुटे हुए काजू और केसर का दूद सोरी कुटे हुए काजू नहीं कुटे हुए बदाम अब इसको मंदी गैस पर कमसे गमादा गंटा चलने दे और हर दस मिनट बाद इसको चलाते रहें यह दूद हमारा तेयार होने वाला है अब हम काजू बदाम कूटेंगे काजू बदाम और पिस्टा इन तीनों को हम कूट लेंगे अब इसमें के पेस्ट डालें यह काजू बदाम कूटे हुए इसको तेज आज पर पांच मिनट और पकाएंगे पांच मिनट बाद इसमें चीनी डालेंगे और पांच मिनट और चलाकर गैस बंद कर देंगे यह हमारा दूद तेयार हो चुका है इसको सर्व करने से पहले इसकी मलाई पीछे करेंगे और इसको गिलास में डालेंगे आप चाहें तो इसे गर्मा गरम पेश करें या फ्रीज में रख कर अब इसके उपर मलाई डालेंगे लीजिए तैयार है बादाम मिल्क आप चाहें तो इसको ठंडाई भी बोल सकते हैं मेमानों को पसंद आए तो लाइक करें और मेरी अगली डिश को जानने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें थैंक यू ओर वाजिए